जी स्टार्टिं में तर नेम अफ़ लादि मॉस्ट मर्सिफूल आज टेटलिंग लेयर में ही हम लेक्षर नमर फौर स्टार्ट करने लगे हैं और इसमें टॉपिक 3.2 कुवा के लेकर चलेंगे तो आज जो हम पढ़ेंगे हों हैमिंग कोड के बारे में हम पढ़ेंगे लास् इसके लावा जो बच्चे आगे नेटवरकिंग साइट पर जाना चाते हैं या नेटवरक सेक्यूर्टी की तरफ जाना चाते हैं तो यह बड़ा एक जो है वो पावर हूलेक टॉपिक है इस जो हमिंग कोड के बारे में तो इसके बारे में देखते हैं हैमिंग कोड अब एक्चली में है क्या सुरूरत क्यों पढ़ती है और किस तरह से कोड कल्कुलेट किया जाता है इसके बारे में यह पढ़ने हमने कि हमने लास् लक्ष्रे में यह देखी दी चीज़ें कि हम कोड कल्कुलेट करते हैं कोड वर्ड बनाते हैं तो यह हैमिंग code word بنانے के काम आएगा हमें व्लोग code इससे बनाएंगे अब किस तरह से बनाएंगे हमें कुछ rules याद करने पड़ेंगे कुछ examples याद करने पड़ेंगी सुरी, examples करने, कुछ rules याद करने पड़ेंगे, examples practice करने पड़ेंगे अगर आप वो rules याद कर लेते हैं और एक एक्जम्पल मेरे साथ अच्छी दरा से एक अपने पास एक रिजिस्टर लेके बैठ जाते हैं और साथ-साथ फोकस करके समझते हैं आपको यह बड़ी चीज़ाना से समझाएगा लेकिन अबर आप यह करेंगे कि बस ऐसे रैंडम ली वीडियो बैठके देख रहे हैं और पॉस करके आगे चलते जा रहे हैं तो मेरे नहीं ख्याल पिर आपको इतना अच्छा समझ आपाएगा तो मैं आप से एक करूँगा कि यह मैठोड समझने से फ़हले अपने पास एक रिजिस्टर रखेंगा उसको इपर नोट डाउन करते जाएं चीज़ें जैसे जैसे आप नोट डाउन करते जाएंगे तो इस वीडियो विए उगेंड में आपको हैमिंग कोड बनाना डिजाइन करना जरूरा क्या होगा तो मेशिज के साथ एड करके sender receiver को भीज देता है चैसे मनें लास्ता थाम यह बात की थी कि error control मेशिज के अदर करते हैं तो हम क्या करते हैं error control के अंदर our message की Bits लेते हैं और उन मैसेज की बिट्स के अंदर कुछ रिडंटन्ट चेक बिट्स या आर बिट्स डाल देते हैं और उनको मिलाकर एक प्रॉपर कंप्लीट एक हमपलोक बनाते हैं जिसे हमने का था कोड़ वर्ड बनाते हैं वो कोड़ वर्ड बना के यूजर को बेच देते हैं अब वो कोड़ वर्ड के अंदर ही मैसेज हैं उसके अंदर ही हमारी बिट्स मजूद है जिसे अंधासा लगाना है ilez poured neक के मैसिज क्या हो सकते हो मैसिज के अंदर Фट क्या क्या हो सकता है ये मैसिज ठीक है तो इसके एक तो बनेगा तो वह एक खास किसम का पैटरन बनेगा पैटरन उचे सोली लिकना याद नहीं रहा तो मैं आपको रैंडम यह सब्सक्राइब कोई चेंज है ना ऐसे करेंगे कोई चेंज सा पैटरन बनेगा इस ऐसा पैटरन यह होगा यह दो हमारी मैसेज बिट्स है यह जो है हमारी मैसेज बिट्स है तो हम एक खास टेकनीक की घृत घरू इसमें वह चेक डिट्स डालेंगे कोई डालेगम और एक मैसेज बना लेंगे अब आप वह मैसेज कैसे बनाएंगे और जो हमने यूजर को बेजना होगा उसकी आके एक्जामपल करते हैं पूरी एक्जामपल बड़ी असान सी है अगर आप साथ साथ समझते जाएंगे अब यह वर्ड एक यह वर्ट इग्जेम्पल अब यह क्या रही है यह क्या रही है कि आपने इस डेटा को यह डेटा है इस डेटा को आपने इंकोड करना है हैमिंग कोड के थूप हैमिंग कोडिंग से टीम आपने इस्तमाल करनी है यह डेटा है जो यूजर भीजना चाहता ह यह डाटा है जो यूजर क्या करना है तो भीजना चाता है आपने एक हैमिंग स्कीम इस्तुमाल करनी है और हैमिंग स्कीम के बाद आपका डाटा किस तरह से बनेगा वो बताना है जो यूजर ट्रांस्फमिट कर सकता है अब देखें इससे पहले हमें यह चीज़ देखनी इसबाटी आप और लाटा मजल पंटी करने में लगो लिए यह चीज़ जा इसनकी BUT अड़ी जाएं पको जो भी मेंसेश दिया जाये उसमें सिफ दो बत याद रखो कि मैसीज के अंद में ड़र storms क Phillies की पधर आई तो आगे चलके परिटी के जब यूज आएगा तो मैं आपको इवन परिटी और ओड परिटी के बारे में बता दूंगा इस पर मैंने इसले नहीं बता है क्योंकि आप मैंसे बहुत सारे बचों को यह पता होगा अपने ड्ली के देर भी यह पड़ा होगा और काफी सारे यूज होगी और पैरिटी होती क्या है और क्यों इस्तवाल की जाती लेकिन अभी सुवाज यह है कि अगर आपके पास यह message है यह डटबिट्स है इसने का इस डेटबिट को इनकॉर करो कि स्था इंकॉर करो कि इनकॉर करने के लिए हमें दो बात याद तकने पड़े पहली 248 16 32 और फिर आगे 32 64 64 64 के बाद आपके पास 128 और यह आगे चलते जाएगी 128 इस तरह करके चलते जाएगी तो जो पैरिटी पुजिशन है आपने जब भी एक मैसीज लिखना है आपने जब भी इसकी कोडिंग डिजाइन करनी है तो मैंशा पैरिटी इस पुजिशन पर लिख के ये पुजिशन कहां पर है ये कोई जादू है या क्या है ये पुजिशन एक है कहां पर जाने बैटकर ये चेओं लिखना है तो आपको यह आपको यह तो आयद हो गया है कि यह Бिट्स हैं कि अबात करें। निवार इस रूल को समेंगे कले आप यशाद cн नमबर 248 16 इन पोजिशन के उपर आपने पैरिटी बिट्स लिखनी है और पैरिटी बिट्स कैलकुलेट करके लिखेंगे तो यह है यहां कि आपके सारी किन्फियन खत्म हो जाएगी जो भी बिटा आपको मैसिज इन कोड करने के लिए जाए आप उसका पहले इस तरह से यह फ्रेम बना है तो जरूरी नहीं आपको जो मैसिज दिया जाए उसके लिए 17 ही बने हो सकता है अगर यह मैसिज बड़ा होता तो मैं आगे 18 ही बना लेता फिर उसके बाद ऐसे 19 में पर भी चला जाता और फिर 20 पर भी मैं चला जाता तो आपके पास सबसे पहला काम जो भी मैसिज आए क लिखना शुरू करने का लिए 17 गिंते लिए 17 लिए 17 तक जितने भी 17 अठारा पीस आपने मैसिज को देए इस मैसिज की देखे कि लिए तो एक तो इसका मतलब है तो आपको यह 15 या 20 बना दे इस तरह से अगर दस बीट का यह 10 वीट का मैसिज जो इस तरह से आप क्या करें बना से 20 बना दे इतनी बात क्लियर होगी आपको अभी सिर्फ दो बाते मैंने आप से कहिए पहले बात है कि यह कि रूल याद रखें पैरिटी बिट की इस पूजिशन प्यानी है पैरिटी बिट इन पूजिशन प्यानी है वान टू अभी पूजिशन बन चुके देखिए उन टू ऊसे समीन सेमटीन नहीं होने चयले इस सीसिण सॉडी सैंटीन नहीं होने की इस इस zmian से भी एफ यह वी मैसेज दिये जाएगा उस मैसेज के मिलने के वाद आप इस तरह से खुनल बना ले और उनको यह पॉजिशन से लेबल कर दे और यह याद रहें कि किस पॉजिशन पर पर डाटा बिट्स हैंगी परिट्टी पॉजिशन किन के आएंगी उन पॉजिशन पर आएंगी जो के अब भी भी आपको नहीं समझा रहे होगा मैं आपको करके दिखाता हूं कि किस तरह से पॉजिशन पर एलोगेट होंगी यह क्या है कि देखे यह वह मैंने कौनओं मतलब अविके और इस फ्रेम से अंदर मने लेबिलिंग कर लिए अब इन लेबिलिंग के ओपर भी बूजिशन को लिखता हो तो मेरे पास क्या फोज़िवन को मैं इन डेटा को मैंने क्या करना है इंद डो के लिखने है लेकिन याद रहे मैं one पे नहीं लिख सकता क्यों नहीं लिख सकता क्योंकि अभी मैंने पीछे आपको रूल बताया है one two four eight sixteen thirty two यह मेरी पैरिटी बिट की पोजीशन है यहाँ पे मैंने data को देखते हैं पैरिटी कैलकुलेट करने हैं और वह वह वही बिट को लिखना है तो इसलिए जो मैं अपनी बिट लिखना शुरू करूंगा left वाले साइट से three से लिखना शुरू करूंगा इस तरह से यह देखें यह इस तरह से मैंने पोजीशन करके देखेंगे one है मेरे पास और यहाँ पे थर्ड पोजीशन में जाकर मैंने one किया अब आगे four पे नहीं एड किया क् पहले ही बताया कि रूल याद रखो प्लीज यू रूल को नीच होना रूल को अपने पल्ले से बांद लो कि आपने one two four यानि कि टू टू रेस पावर वाले नंबर वाले जो कोलम बना रहे हैं उनको छो दो इन पर पैरिट ही बिट आएगी इसके इलावा जो नंबर है उन पर उसके बाए डिबल जेरो पिर यहां तक मैंने मैसेज को लिख लिया था पिर आप यह तक ट्रिपल यह यह जिरो वन जिरो यह जिरो वन जिरो आगे फिप्टीं पे जाके मेरा मैसेज क्यों खत्म होगे तो यह पहला काम था हमारा कि आप किस तरह से भैमिंग कोड बनान हैं किस तरह से अपने डेटा को पहले लिख लिख दे ओओ थाफ में चस आपको क्लिए कैसे लिखना एक बार बार आपसे कह रहा हुए कि रूल को नहीं चोड़ा उना पुजाए पिस ताह से लिंखना अब अगला काम करते हैं कि यह जो boxes आपने छोड़े हैं इन boxes के ऊपर parity bit किस तरह से आएगी तो देखें यहां पर मैंने add भी कर दिया आपके इसानी के लिए कि data जो है वो हमेशा इन positions के ऊपर लिखा जाएगा तो इन ही positions के ऊपर left side से मैंने जो है वो data को लिखना start किया ने के लिए तो parity को add को अपरूल करने के लिए लिए हमें परuduten के आप करने कोड़े हैं आप को यहां परणा करने यह लिए आप कॉ नमरर वण क्या बता है data bit कहाँ पर add करें, rule number two का बताया, parity bit की position को छोड़ देना, जब data bit add करें, rule number three बताने लगा हूँ, कि जब आप पहली parity bit, यह पहली parity bit है, जew पहली parity bit को add कर रहे हो, जब आप पहली parity bit को add कर रहे हो, तो आपने क्या rule याद रखने हैं, तो वो यह rule याद रखने है कि check one bit skip one आई नो आपको समय नहीं आया होगा इसलिए आपको यह दूबारा समझाता हूं कि किस तरह से पहली bit को add कि रहता है तो once again, अगली slide में मैं यहां पर आ कि असान हो सके आपके लिए तो यहां पे क्या और हमने यह पहली position है और यहां पहली position में मैंने पहली bit को add करना है अब rule क्या है रूल के t mogę आए कि जी आप पहली bit को check करो और एक bit को check करो और एक bit को skip करो यहनी यह चैन्कि-ज। यह कहता है कि जब आपने पहली पुजिशन पहली पुजिशन पे पैरिटी बिट को एड़ करना है तो तब तुमने कौन कौन सी बिट को देखना है तुमने कौन कौन सी पुजिशन की बिट को देखना है तुमने पुजिशन नमर वन को देखना है पुजिशन नमर थी को दे तो पहली परिटी को एड करने के लिए आपने जीन के पूजिशन के नमबर को देखना है वह पूजिशन नमर है 3513579 norm up to son उते जहते रहा है अब आप यह सोच कि पहली ठीट को चेक करो अगली को संकिडे तो फिर अगली को मुझार है उन पुजिशं को मार्च कर लो और उन पुजिशं को क्या करो मार्च जैसे देखो मैं यहां पर मार्क कर दिता हूं मैंने पहली पैसी बीट को एड करना है तो मैं कौन कौन सी position के नमबर देखूँगा यह पूज है कि ऐखा कि खोड़कर मैंने यहां से देखना शुरू करना है उसको यहाद रखैं कि आपने उस position को जहां sa नाइस पारिटी बिट लिखना स्टार्ट करने लगे लगे हैं जिससे फ्र लिखनी सुथिप कर दिए बेंगे इसका मतंब है कि यहां पे जो परिटी बिट आएगी यहां पर परिटी बिट कौन से आएगी अब मैं आपको बिलाता हूँ कि परिटी बिट कौन से आएगी इवन परिटी या ओड परिटी तो बिटा यहां पे बड़े ध्यान से सुने मैं यहां पर इवन परिटी इस्तमाल करें लगा मैं यहां प और वह अजए एवन परिटी में तुर्फ एवन परिटी ही इस्तमाल की जाती है तो इवन परिटी का क्या पहरा प्रिप्र यह कहती है कि आप नमब्र वउन्स को देखो लिकार मेरी इस टेटा में नमब्र वउन्स के पूंज्टी पे जी पिशिशन पे मैंने चेक किया है, मैं में स्वाइड पी करोंग है, जिसके बाद शीरो है, उसके बाद क्या है, पिर वन, और टीन वाणने में पस, तो 1 2 3 4 2 3 यह फो आप देखें यह निपने नमबर लेके यह यह फिरेयदे बाट यह कोरके अब परीम बंपि विरोक्त को बिकृ नभी करने तो यह करना वे होना सी और करना है कि जो पहली position के उपर parity bit आएगी वो parity bit कौन सी वेली आने चाहिए 0 आने चाहिए या 1 आने चाहिए यह डिपेंट करता है आप even use कर रहे हो या odd use कर रहे हो let's say मैं even use कर रहा हूं अगर मैं even use कर रहा हूं तो मैंने किन position के नंबर को देखते हुए अपनी even parity को set करना है तो मैंने इन पोजिशन के नंबर को देखते हुए set करना है यह पोजिशन के नंबर जब आप पहली बिट लोगे तो पहली बिट के लिए आप हमेशा position number three five seven यानि कि एक position चोड़के उससे अगली वाली अगली आपह बिसिशन वाले नंबर को लेने एक पूजिशन चोड़के अगली बिविशिशन को द्विशुन कुट लेकिन सब्सक्राइस नंबर वन्स कोiyorsun को को मे नंबर वॉंस को क 95s अगर मैंने इसे इवन बनाने अगर मैंने टोटल नमर फोटार स्वाइड है तो यहां पर यहां परना पड़एगा मुझे वान करना पड़ाइगा मैं आपसे वीडियो करने मैं कि अगर किसी बच्छे कोई और कुछ आप नहीं आता तो उसके लिए मुझे आप इस टॉपिक के एंड पे इस बताएं कि हम इवन पैरिटी और पैरिटी नहीं आता है मैं उस पर इक अलग से सेपरेटली वीडियो बनाओंगा और फिर उस वीडियो के बाद आप इस वीडियो को दिखें आपको क्लियर हो जाएगा कि यहां मैंने कोशिश की है लेकिन मैंने यहां पे अलग से नहीं बताया क्योंकि वो से वीडियो काफी लंबी हो जाएगी और यह काफी बच्छों ने काले पढ़ा लिए तो पैरिटी बिट पोजिशन नमर वन पर जब बेटा हम एड़ करने के तो हमारा जो पैरिटी बिट कोशन आड़ करने मैंने मनें आड़ करने के इस पहल और को जाब करने के लिए has यह आपने पुजिशन नंबर को जिन को कौन से वजी वाली दे को तुम देखो तुम वाले पूसिशन पर जो नमबर है तू पे तुमने लिखना छोड़ दू, थ्री वाले को देखो, फिर 6 को, 7 को, 10 को, 11, 14, 15, अब आप सोचेंगे, यह नमबर कौन याद रखें, तो इसको आपको नमबर याद करने की ज़रूरी, सिर्फ यह रूल याद कर ले, चेक टू, स्किप टू, चेक टू, स्किप टू, यानि कि आपने जिस पोजिशन पे आप खड़ें, हमें इस टाइम, पोजिशन नमबर टू पे खड़ें, यहां से दो बिट को चेक करो, अगली दो बिट को स्किप कर दो, उससे दो बिट को चेक करो, और अगली दो बिट को स तो in धूमने ट्री किय ने मेरे महास बीडनमे ठीक है मेरे पास वान के अब इसके बाद अगली दो को को क्या प profbahnे काto dot eco statement 6ziehen शौस आम तो अरु नमर्स से क्स पोशीन दो नूंबर सेक्स पूरिशन नूंबर आपकी सैमा तो पूसिछ की प्रणों पेटा पोशिल्ए सब्सक्ऴ uwए प्रणुकरिया फूसियला फूरी नो यह दो मेने च्च्यक करकें आप अंतों फिसिचर स्कीप कर दो करते हुए बिन दो को चक करते हो है यहगा इनकली पीस चेकर और horrब्व से बार दे हुए स्कीप तो चोड़ दें आपके पास 15 पे कोई data नहीं तो आप उसे skip कर दें जहां तक आपका data बस वहां तक आपने जाना है अब यहां कोंसी parity इस्तेमाल करने है यहां पर इस्तेमाल करने है even parity जब मैंने even parity इस्तेमाल करने है चार है even number of ones even है इसका मतलब है यहां मैं क्या लिप दूँगा है यहां मैं zero add कर दूँगा इसका मतलब है कि यहां पर क्याना चाहिए जिरो होना चाहिए तो देखें यहां पर क्या आगया जिरो आगया तो इसी तरह से बिटा हम अगली पोजिशन पे यह जो अगली पैरिटी पोजिशन हमारी फॉर वाली यहां पे भी पैरिटी बिट आड़ करेंगे और even parity के लिए हास से आड़ करेंगे अब इसके लिए ज हैं को स्थिंस मांक से आपको नदर भी आ अपको नदर भी आ चाहिए क你看ed me तो मुझे इस को न चाहिए मुझे करना चाहिए है नो को देखना है चेक 8 bit skip 8 bits पहली 8 bit को देखे और अगली 8 bit को क्या करें आप skip कर दे पहली 8 bit को देखे और उसे भी 8 bit को क्या करें आप skip कर दे तो I'm sorry यह मैंने 2 to raise power 3 वाले के लिए रूल बता दिया आपको यह उपर वाली bit के रूल है I'm sorry यह अपने मेटा confused नहीं होना यह जो रूल है वो यह है यह रूल जो है वो इस position के लिए एस position के लिए रूल है यह इस position के लिए रूल यह है तोड़ सी mistake होगी जो है वो 2 to raise power 2 के लिए रूल किया है वो गयता है कि जी आपने 4 bits चेक करनी है और उससे अगली 4 bits को skip करने देखे रूल वही है सिर गलती क्या और राइब हमारा वोगी है। क्या है कि आपने टू बिट जिस पॉजिशन के उपर आप खड़े हैं इस पॉजिशन से लेच चार में च będzie को च transparen करना है। इस पुजिशन को मिलाकर इस पुजिशन को मिलाकर आपनी टोटल चार उपने करना के पुजिशन ओवान टू-थ्री-फौर और उसे ऐगली चार को क्या करना है कीप करना है यानि कि की पुजिशन नमबर फवर फॉर फिशन नमब फॉर क्या है पुजिशन नमबर फॉर देटी बहें कि वॉस्जिन नमब वॉर क्या है, फईपी क्या है, यह यह युच्छ दो फइन नमर पाफ न करत Judge ,, तो यही जाना कि चार बिट को चार करो चार को स्क्किर हो называется खीसलों सिद्धाखक सलैक आप 20 बिश्चम अगले जो जिए अगली यह चार को वे चीप घर सुना next मैं मोब 4.5 फाल। मेरे पास क्या है अपित है जेरो और फॉजिशन नमबर थैर्टिं पे क्या मेरे में पास bit है position number 30 प्रास्म इच तरह position number 14 पे मेरे पास क्या bit है position number 14 मेरे पास जरो तो अब मैंने even parity बना तो even parity के क्लिए मजह क्या करना पड़ाइगा मुझे number 1s कांट करने पड़ेंके तो यहां पर कहते number 1s नमबर 1s है तो two number 1s के लिए मेरे पास क्या जिसलिए मैंने क्याट कर दिया तो यह देखिए पॉजिशन नंबर फॉर के उपर जहां पे कॉशन माथ था क्याट हो चुक्त है तब फाइनली तोर पे अगली जो बिट है हमारी अगली बिट कौन से है यह एट बिट है एट पॉजिशन है सोरी अब एट पॉजिशन के की रोल होगा गॉजिशन इस पॉजिशन के लुजिशन के अगली में Tamu पहली 8 बिट को छीक्रें उसको स्किब कर दो फिर 8 बिट को चंप और इस एकली 9 को स्किब कर दो अब यह γोर्ड याफ इसकात है इसको कुछ तो फाइनली होड़ा पर भी जो पूरा बन जो कि है जो कि युज्च में वह मेसेजिश जो चिज region का इनकोर्ड करने pi so तो अब आप इस वीडियो को पोस्ट करें और इस प्रोसेस को पूरा एट फजरत दुबारा से खुद से करने के कोशिश करें इस वीडियो में और भी वैसे मैंने एक दो एक्जम्पल्स आप के लिए रखी हुए है ताकि आपको मज़ीर क्लियर हो सके अब बिटा आगे आप देए यह बिट पूजिशन जो मैं आपको बता रहा था यह पूरी पूजिशन आप लिख लें और फिर उसके बाहरे यहां पे पूजिशन के लिहास माँ करने के यहां पर पर डिटी टू यहां पर आपका मैसेज की डेटा बीट वहन आएगी फिर इसके पडिट यहां पर यहां पर तो मैंने आपको एक बोक्स कोना देख अब इसी को नीचे मैप करें पहले हैं गिल्दी लिखिए वंट प्रिवान से लेकर 17 तक बिट यहां पर 15 तक लिख लिए अब पैरिटी बिट कौन कौन से थी मेरी है यह वन वाली तू वाली और फोर वाली तो व के लावा जो पूजिशन है 1,2,4 के लाव ही 3 वाली 5 वाली 6 वाली 7 यहां में तो सिवापने डेटा मैंसे लिख रहा था तो इसलिए इसे डेटा बिट 1 डेटा बिट 2 के लिख लिए अब देखें यह वह रूल है जो मैंने आपको बारी बारी तोड़ का बताया था यहां यहां इसधा चजान आप एक टी टेबल के दर बुतार रहें कि अगरह आपने पर टीवन टेरू लिखने गरवें लगा नहीं है तो परे टी वाल के लिए आप कौन कौन सी position के number को देखोगे तो आप position number 3 के number position number 3 की bit को देखोगे position number 5 के number को देखोगे position number 7 के number को देखोगे position number 9 के number को देखोगे तो देखे हैं आप यह ज़रा आप horizontally देखें तो यह बता रहा है horizontally पढ़ना इसे कि parity 1 जो आपने लिखनी है parity 1 के लिए आपने कौन सी position के number को देखने है तो यहां पे तो parity बिटाएगी बाकी in positions के number को देखने है अब मैंने आपको बताया था कि आपको याद रफने की जोट नहीं से याद रखे check one skip one check one skip one तो इसे दरह से पूरे message को check one skip one के तहद read out करें जो number इकठे हो जाए उनको side पे लिख लो और इस लिहाद से parity लिख लो इसी दरह से parity two के लिए भी बिटा वो ही चीज़ parity two कहां पे आते हमारी यहां पे parity two की बिटा है यहां पे तो parity लिखने है नमबर कौन कों से लिखने है इन positions के number लिखने हैं अब यह positions को यार कैसे रिखना है तो इनको यार रिखने का तरीका क्या है check two, skip two check two, skip two इसी तरह four के लिए भी check four, skip four इसी तरह eight के लिए check eight, skip eight और इसी तरह बहुत बड़ा message आ रहे sixteen bit से भी उपर parity bit इस्तमाल हो जी जो कैसा normal होता नहीं लेकि मैं आपको assignment में दोगा तो उसमें क्या होगा? उसमें यह होगा कि आप सोना bit को check करोगे और अगली सोना bit को क्या करोगे? skip करोगे मतलब जब आपका message बहुत बड़ा हो जाए तो यह बड़ा असान है आपका जो hemming code वाला method है और I guess आपको इसमें कोई confusion नहीं होगी अगर confusion है भी बेटा तो एक मर्तबा पीछे से बारी बारी जो आने यह ब्लोग्स बना के आपको दिखाए हैं इनको जरूर अच्छी तरह से देख रहे हो अब यह example number two है यह कहता है कि अगर मैंने यह message बेजना है नहीं है तो बताएं एमिंग कोड के साथ यह message के sense encode के जाएगा तो मैं once again अब आपके लिए बारी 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 वो बलोग्स बना के नहीं करूंगा बिलके मैं क्या करूंगा एक ही टेबल के लिए सारा आपको सोब करके दिखा देता हूं आप प्रैक्टिस के लिए बारी बारी फ्रेम्स मना के करें ताके आपको समझाए तो यह बेटाइस का अंसल है देखेंगे यह उसी तरह से मैंने बिट्स पोजिशन लेकिए one two three four five six है हूं तो यह पर देखेंद मैंसेज को लिखा किसे मैंसेज को लिखा देखेंए यह पहला one है यह one हूं है यह दूसरा one है तो यह यह दूसरा one कि फिर उसके बाद मेरे पास है zero जीरो और पिर इसके बार में पास one है तो इस तरहां से मैंने इस message को इस table के अंदर लिखा इस table के अंदर हमने message किस तरहां से लिखा या हमने इस table के अंदर message को double one zero one की form में लिखा ठीक है उसके बाग हमारे पास है even parity अब even parity अगर आपने पहली position पे parity को add करना है अगर आपने पहली position पे parity को add करना है तो आप क्या उन्सी वाली position को लेखेंगे आप position number three five and seven वाले को देखें इस तरह से अगर आपने पारीटी नमबर two को लिखना है तो परिटी नमबर 2 के लिए क्यों सी पूजिशन को देखोगे, चप 2, Skip 2. पर इसी तरह से अगर आपने पूजिशन नमबर 4 की परिटी को देखना है, तो क्या करेंगे, आप तो इस की पूजिशन के लिए जो पैड़िटी बिट्स है, 10101 आपका मैसिज कैसी इंकोर्ड होगा आपका मैसी 1000 1010-110 इस तरह से ही मैसिज आपका क्या हो जागा in code होके यूजर के यूजर जो है वो आ जिए лож आगा तो इसको एक मरतबा वीड्यो को आप post करें और एक्जेमपल को फूर्चिँ मरतबा देजने की कोशिश करें आप 1 Ми-2-3 यह सो भी आप पो जो को नंब्र को चेंच करक्र गे करना चाते हैं आप अगर हम उन फ्रेम की शक्क्र में करना चाते हैं तो वह भी इस तरह से ऩी ठीक है अब इसी मेठिच्ट को हम किस तरह से क्रेक्शन मेठिच्ट के तchemical है जो है या गलब था, तो उसके लिए भी बेटा आपको सेम उसी तरह से टेबल बनाना पड़ेगा, उसी तरह से क्या करना पड़ेगा, आपके मैसिज को लिखना पड़ेगा, सेम उसी तरह से आपके मैसिज को लिखें, जीरो, डेवल वन, जीरो, ट्रिपल वन, आप सेम उसी तरह से मैसेज यह को लिखने के अबan क्या करें हर Bay की specific and इसके लिए मैंने कॉन कौन सी पजिशन को देखना है इन तीन पॉजिशन की बिट सबीट सब्सक्राइब तो मैं यूज करहूं इवन परेटी अपने को वन सब्सक्राइब किज़ने आते हैं 123 तो नुम्हारहन कितने है तीन यह नहीं है इसका मतलता है कि ठीड़ा आपब कर अधी कोई रूप्ट होगा है इसलिए एक पर यह नहां पर यहां पर वन वन नगैंग यहां पर वन नहीं आना चाहिए यह इजी तरह से शेकंड वाली देखें यह पहरी टीट है और को पीशिचन को देखें मैंने फिरीको पॉड़ी को और सेवन को नुम्मर वान से कांट पर एवन बनते हैं वन टू टू ट्रीवाइब टीक हो गया फिर उसके बाल आप इसको देखें यह बैरिटी बिट है और नुबर उट कित्ने हैं नुमर उट है तो मेरे पस तीन है तो इसका मतलब है कि यहां किया हुआ है यहां पे क्मेना कोई खैररा के तो रूल ही रहा अब वहां पिर जिसद्रा बैरिटी को इस्तमाल करते वे, Parity को इस्तमाल करते वे, हम एड कर, लझए थे position के, अब यहाँ पर verify करने है, ख्थे अगर यहाँ पर यह position नमबर है, अगर यह यह position señor नमबर है, उर यह parody की position है, और even parody इस्तमाल करनी है, टो इन position पर जो number ones है, कि उसके लिहाज से ही यहां पर परिटी लिखिए अब जो आप बिटा पन्फ्यूज होंगे वो सिर्फ आपको इवन और और ओड परिटी के लिए नहीं है तो इस वीडियो को समयने से पहले एक मत्बा इवन और ओड परिटी का पूंसेप्ट जरूर समय ले या मुझे इस व यहां पर अल्हम्दिल्ला जो है वो चप्टर फॉर का लेक्शन नम्र चप्टर त्री का लेक्शन नमर फॉर खतम हो गया है और यह चप्टर भी हमारा खतम हो गया है